आज की यह वीडियो हम एक मोटिवेशनल थॉट के साथ शुरू करेंगे कि रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी, वो मिलने का मजा भी आएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं BA 3rd semester के Geography यानी कि भूगोल के most important question and answer के बारे में। एक तरीके से आज की यह वीडियो ब्रह्मास्त्र क्लास, ब्रह्मास्त्र वीडियो होने वाली है, ठीक है, क्योंकि लगभग लगभग प्रश्न आपको आज की इस वीडियो से ही आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। बहुत ही मेहनत करके, बहुत ही हार्ड वर्क करके एक एक क्वेश्चन आप सभी के लिए तैयार किए हैं और उसका उत्तर भी तैयार किया है ताकि हम आपकी पूरी तरह हेल्प कर पाएं। तो चलिए शुरू करते हैं, कौन-कौन से महत्वपूर्ण है जो आपकी परीक्षा में इस बार आएंगे वो हम आपको बताते हैं। पूरी जानकारी यहाँ पर प्रस्तुत है। बीए द्वितीय वर्ष में आपका सेमेस्टर थर्ड होता है यानी कि तृतीय सेमेस्टर होता है। प्रश्न पत्र का नाम है पर्यावरण आपदा प्रबंधन एवं जलवायु परिवर्तन, इसी से संबंधित सारे प्रश्न होंगे, ठीक है, पर्यावरण से संबंधित होंगे। आपदा जो हो जाती है, बाढ़ है, ठीक है, भूस्खलन है और ठीक है सुनामी है और आपकी जल जो जलवायु परिवर्तन हो जाता है, इससे संबंधित क्वेश्चन होंगे। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का, भैया पर्यावरण का अर्थ तथा इसकी परिभाषा बताएं। तो ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन जो कि आपकी परीक्षा में अति लघु दीर्घ किसी में भी फंसेगा और आएगा, पक्का तय है, हंड्रेड परसेंट वाला गारंटी वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो लिखेंगे कि पर्यावरण का मतलब हमारे चारों ओर पाए जाने वाले सामाजिक, सांस्कृतिक एवं प्राकृतिक वातावरण से, यानी कि हमारे समाज में जो, जो भी लोग रह रहे हैं, जिनकी जो भाषा है, जो कल्चर है, रीति रिवाज है, ठीक है, और जो हमारे प्राकृतिक का वातावरण है, ठीक है, पानी ब-, ठीक है, अ, बारिश हो रही है, हवा चल रही है, सुनामी आ रही है, बाढ़ आ रही है, ठीक है, इन सभी, ठीक है, कि पाए जाने वाले जो वातावरण हमारे चारों ओर जो पाए जाते हैं उन्हीं से होता है पर्यावरण का मतलब, ठीक है, उसे ही पर्यावरण कहते हैं। जो हमें प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं। कोई चीज़ हमारे लिए लाभकारी भी होती है, कोई चीज़ हमारे लिए हानिकारक भी होती है। तो यहाँ बताया जाए प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से हमें इम्पैक्ट करते हैं, ठीक है। सामाजिक, जो समाज में लोग बाग, इनकी जो कल्चर, रीति रिवाज, प्राकृतिक जो हमारे चारों ओर जो घर बने हैं, जो हमारे लोग वाहन जा रहे हैं, सड़क बनी, तो ये सब तरीके से चारों ओर पाए जाने वाले जो सामाजिक, सांस्कृतिक एवं प्राकृतिक वातावरण है, इन्हीं सबको हम कहेंगे पर्यावरण, ठीक है। और ये हमको प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप से इम्पैक्ट करते हैं, ठीक है। सामाजिक वातावरण के अंतर्गत जो हमारे समाज की मान्यताएं, ढांचा इत्यादि आते हैं, मतलब ध्यान से सुनेंगे। अब सामाजिक वातावरण में क्या आता है, जैसे कि यहाँ पर पॉइंट है, ठीक है, तो सामाजिक वातावरण के अंतर्गत जो हमारे समाज की जो मान्यताएं हैं, ठीक है, रूल्स हैं, ठीक है, वो माना जाएगा, कुछ नियम कानून बनाए गए हैं वो है, ठीक है। उसके बाद, अ, सांस्कृतिक जो हमारी वातावरण में नैतिक भाषा है, धर्म है, रीति रिवाज, परंपराएं हैं इत्यादि आता है सांस्कृतिक वातावरण में, ठीक है। और प्राकृतिक वातावरण में आता है वायु आता है, जल आता है, भूमि आता है, वन आता है, तापमान आता है, मौसम एवं भूमि में पाई जाने वाली खनिज संपदाएं, ठीक है। तो ये सब क्या है ना, समाज में हमारे बहुत सारी मान्यताएं, ढांचे हैं। सांस्कृतिक में हमारे भाषा, धर्म है और प्राकृतिक में वायु, जल, भूमि है। इन सभी का ही तो वातावरण है, चारों ओर हमारे यही तो सब पाया जाता है, तो इन्हों को हम पर्यावरण कहेंगे, सिंपल सी परिभाषा, ठीक है।
उसके बाद प्रकृति के इन विभिन्न अवयवों में प्राकृतिक रूप से स्वतः ही एक संतुलन होता है, परंतु जिस जिज्ञासा एवं ठीक है विकास माम ठीक है विकासमा उन्मुख मानव ने वैज्ञानिक एवं प्रौद्योगिक गतिविधियों के कारण इस संतुलन को बिगाड़कर अपने पर्यावरण को स्वयं दूषित कर दिया है और अपने सामने अनेक बीमारियों एवं समस्याओं को खड़ा कर लिया है। जो दिन प्रतिदिन विकासानुमुख यानी कि जो विकास हो रहा है, जो जिज्ञासा लोग यानी कि जिनको नॉलेज हो रही है, ठीक है, जिज्ञासा हो रही है, वैज्ञानिक एवं प्रौद्योगिक जो गतिविधियाँ इनके कारण ना कहीं ना कहीं हमारा जो पर्यावरण है वो बिगड़ भी रहा है, ठीक है, दूषित भी हो रहा है। अंधाधुंध देख लीजिए आप, आप पेड़ की कटाई हो रही है, ठीक है, अंधाधुंध, जिससे वातावरण पूरी तरह प्रदूषित होता है, ठीक है। और आप देखते भी हैं कि हर चीज़ में जैसे कि खेत में जो उत्पाद होता है आपका धान चावल जो जो भी उत्पाद होना, आप लोग जो भी खाते हैं वो कहीं ना कहीं खेत में ही होता है लगभग लगभग, ठीक है। तो उसमें हर चीज़ में दवाई सब्जियां हैं, उसमें सब चीज़ में दवाई पड़ रही है, तो वो आपके पर्यावरण को और आपको दोनों को दूषित कर रहा है और आप कहीं ना कहीं बीमारियों का समस्याएं का सामना हो रहे हैं। आप देख लीजिए आपके घर में कोई ना कोई बीमार ज़रूर रहता है, किसी न किसी की दवाई ज़रूर चलती होगी, वो भले ही डेली नहीं तो कभी ना कभी वो बीमार महीने में एक दो बार तो हंड्रेड परसेंट पड़ता है। और कई कोई घर में तो नब्बे प्रतिशत ऐसा है कि कोई ना कोई हमेशा बीमार चलता है, बिना दवाई को चल ही नहीं रहा। तो ऐसे सिचुएशन आ गई है, ठीक है। तो ये आपका जो प्रदूषित वातावरण हो रहा है, जो पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है, इसी के कारण, ठीक है, इसी के कारण हमारा पर्यावरण जो प्रदूषित हो रहा है पूरी तरह, ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट डाल रहा है। समस्याओं तो साथ साथ बनी रहे, बीमारियां भी बन रही, बहुत सारी चीज़ें हो रही, ठीक है। तो इसी तरह आप लिखेंगे इसका परिचय, और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, तैयार कर लेंगे, आप अपने अनुसार भी तैयार कर सकते हैं। और पर्यावरण का अर्थ की बात करें तो पर्यावरण दो शब्दों से मिलकर बना है, परि तथा आवरण यानी ढकना। पर्यावरण से अभिप्राय है वो सब कुछ जो हमारे चारों ओर से ढकता है। तो मैंने आपको बताया सामाजिक, सांस्कृतिक और प्राकृतिक, ये सब चीज़ें हमारे चारों ओर से ढकी हैं, ठीक है। इन्हीं से संबंधित ये प्रश्न का उत्तर है। ऊपर भी परिभाषा थी, यहाँ पर थोड़ा एक्सप्लेन किया गया, अर्थ से संबंधित है, ठीक है। और इसकी कुछ परिभाषाएं अलग-अलग प्रस्तुत हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखा है कि महत्वपूर्ण परिभाषाएं नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार। ऊपर वाली तो बहुत बेटर थी जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। बाकी इनमें से अगर आपको कोई तैयार करना तो कर सकते हैं, सारी की सारी परिभाषाएं हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। पर्यावरण की संरचना ठीक है, कैसे हुई है, तो उसमें दो घटकों में बांटा गया है, उसके हिसाब से हुई, यानी कि पर्यावरण जो संरचना है इसको दो, तो पर्यावरण के घटक को दो वर्गों में बांटा गया। पहला है कि अजैविक घटक और दूसरा है जैविक घटक। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार परीक्षा में देखने को मिला है। तो अजैविक घटक के अंतर्गत जैसे कि वायु, जल, प्रकाश, ताप, मृदा यानी कि मिट्टी इत्यादि आते हैं, और जैविक पर्यावरण के अंतर्गत आते हैं सजीव घटक, इसमें वनस्पति, जीव, सूक्ष्म, ठीक है, जीवधारी शामिल होते हैं जिसमें जान होती है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भैया पारिस्थितिकी तंत्र। देखिए पर्यावरण वाला क्वेश्चन और पारिस्थितिकी तंत्र, ये गारंटी वाले क्वेश्चन है, ये हमेशा परीक्षा में रिपीटेड होते हैं। अगर नहीं आएगा तो आप हमें मैसेज में गालियाँ दीजिएगा, मैं ये कह रहा हूँ, अगर नहीं आया तो ठीक है, बेशक गारंटी के साथ आएगा ही आएगा। पारिस्थितिकी तंत्र की परिभाषा बताइए या फिर अर्थ बताइए या फिर इसके प्रकार बताइए, ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिलेगा, ठीक है।
तो सबसे पहले आपको लिखना है इसका उत्तर, भारत में रामदेव मिश्रा को पारिस्थितिकी तंत्र का जनक माना जाता है। रामदेव मिश्रा जी, ये ठीक है, ठीक है, एक तरीके से पारिस्थितिकी तंत्र के फादर हैं, पिता हैं, इन्हीं को पारिस्थितिकी तंत्र का पिता कहा जाता है पारिस्थितिकी का। और पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग, ठीक है, आर्थर जी, ठीक है, टेंसली ने किया था। ओके, पारिस्थितिकी तंत्र से तात्पर्य एक ऐसे तंत्र से होता है जो पर्यावरण के सजीव तथा निर्जीव घटकों की परस्पर क्रिया से बनता है। ध्यान से सुनेंगे, पारिस्थितिकी तंत्र का मतलब होता है ऐसे तंत्र से होता है जो पर्यावरण जो हमारा है उसके सजीव तथा निर्जीव जो घटक होते हैं उनके परस्पर जो प्रोसेस होता है उससे बनता है, ठीक है। और जब भी आपको मैंने ऊपर बताया भी घटक के बारे में, ठीक है। और पारिस्थितिकी का अर्थ बताइए, तो पारिस्थितिकी तंत्र का अर्थ एक ऐसी एकीकृत प्रणाली से है जिसका निर्माण पर्यावरण के जैविक तथा अजैविक घटकों के अंतःक्रिया से होता है, यानी कि इंटरेक्शन से होता है, ठीक है। पारिस्थितिकी तंत्र एक ऐसी इकाई है जिसमें एक क्षेत्र विशेष के सभी जीवधारी अपने, यानी कि जिसमें जान होती है, ठीक है, अपने अजैविक पर्यावरण के साथ अंतःक्रिया करते हैं और पारिस्थितिकी तंत्र पारिस्थितिकी का ही एक भाग है, ठीक है। और इसकी जो परिभाषा अलग-अलग हमारे विद्वान के अनुसार अलग-अलग है, आप पढ़ लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन, गारंटी है कि आएगा ही आएगा। आपको ये परिभाषा लगे तो इस तरह तैयार कर लीजिए, बाकी आप इंटरनेट पर सर्च करके इसकी परिभाषा पढ़ सकते हैं, लेकिन गारंटी वाला क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। अगला इसके, इसके प्रकार बताइए, किसके प्रकार बताइए, पारिस्थितिकी तंत्र के बता प्रकार बताइए, ठीक है। तो यहाँ पर बताया गया कि नंबर एक पे है प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है, इसके अंतर्गत स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र आ जाएगा, और भी बहुत सारे यहाँ पर टाइप दिए गए हैं जिसको आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। पारिस्थितिकी तंत्र की परिभाषा, अर्थ और प्रकार, इनमें से एक क्वेश्चन फंस जाएगा गारंटी के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के पारिस्थितिकी तंत्र की प्रमुख विशेषताएं, विशेषताएं भी कभी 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 पूछ लिया जाता है, ठीक है, लेकिन कुल मिला के पारिस्थितिकी तंत्र से क्वेश्चन आएगा, इस बात की दय है। पहला भैया विशेषता है कि कि पारिस्थितिकी तंत्र पारिस्थितिकी अध्ययन की मूलभूत इकाई है। इसकी संरचना जैविक व अजैविक संघटकों से होती है, ये मुख्य बात है पारिस्थितिकी तंत्र की। जैविक व अजैविक संघटकों में अंतर प्रक्रिया होती है, जैविक संघटकों के जीवों में भी अंतर प्रक्रिया होती है। ये कुछ विशेषताएं जो कि आपको तैयार कर लेना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुन लीजिए। देखिए आप सभी को मालूम है कि लगातार परीक्षाएं चल रही हैं तो ज़्यादा हमारे पास समय समय नहीं मिल पाता कि हम आपको एक एक पॉइंट एक्सप्लेन कर पाएँ, ठीक है। लेकिन मैंने पिछली वाली वीडियो में आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया है, ठीक है। बाकी हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर सेलेक्ट करा दे रहे हैं और प्रोवाइड कर दे रहे हैं। यूट्यूब पर कोई भी ऐसा नहीं होगा जो आपको क्वेश्चन और आंसर, ठीक है, दोनों प्रोवाइड करे और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करे छांट छांट करके, ठीक है, क्वेश्चन और उत्तर दोनों और साथ में पीडीएफ दे, कोई भी नहीं होगा। आप लोग कोई भी YouTube चैनल सर्च करके देख लीजिए, वो या तो क्वेश्चन बताएंगे या तो question paper बताएंगे या फिर क्वेश्चन लिखा होगा उसका उत्तर मुँह से बोल देंगे, बस उत्तर आपको समस्त कोई नहीं पेश करेगा, पूरा सर्च कर डालिए, आप खुद ही जान जाएंगे, ठीक है, आप जानते भी हैं अच्छे से, ठीक है। और आपका अपना यही एक चैनल है success2u, जो कि आपको क्वेश्चन आंसर दोनों प्रोवाइड करा रहा है। हार्ड वर्क करते हैं, ऐसे नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि जैव विविधता से आप क्या समझते हैं, जैव विविधता अपक्षयन के विभिन्न कारणों का परीक्षण कीजिए।
देखिए ये पॉइंट जरूर आपको तैयार कर लेना कि जैव विविधता, ये कई बार परीक्षा में परीक्षा में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। जैव विविधता की परिभाषा दीजिए, जैव विविधता से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताएं बताइए, ऐसे आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसकी परिभाषा लिखेंगे कि जैव विविधता जैसे जैविक विविधता भी कहते हैं, मतलब कि जैव विविधता को भी हम जैविक विविधता भी कहते हैं। अलग-अलग तरह की वनस्पतियों एवं जानवरों का संग्रह है जो एक ही विशेष क्षेत्र में रहते या फैले हुए हैं। ध्यान से सुनेंगे, जैव जो विविधता है, विविधता है ये वनस्पति एवं जानवर जो होते हैं उनका संग्रह है जो एक ही विशेष क्षेत्र में रहते हैं और उसमें फैले हुए हैं, यही होता है जैव विविधता, ठीक है। जैव विविधता इतनी समृद्ध होगी उतना ही सुव्यवस्थित और संतुलित हमारा वातावरण भी होगा, ठीक है। अलग-अलग तरह की वनस्पति तथा जीव जंतु भी धरती को रहने योग्य बनाने के लिए अपना योगदान देते हैं। इंसान के जीवन के पीछे भी जैव विविधता का ही हाथ है। ऐसा इसलिए है क्योंकि अलग-अलग जंतु और पेड़ पौधे ही मिलकर मनुष्य की मूलभूत ज़रूरतें पूरी करने में सहायता करते हैं। अगर कोई पेड़ नहीं है, कोई पौधा नहीं है, कोई जानवर नहीं है, तो उससे मनुष्य की ज़रूरतें वो पूरी नहीं होंगी, ठीक है। जैसे कि पेड़ पौधे से आप लोगों को ऑक्सीजन ही मिलती है, साथ साथ में बहुत सारे आप लोग फल खाते हैं, ठीक है। बहुत सारे जानवर होते हैं जिनसे आप लोगों को दूध मिलता है और आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें उनसे मिलती है, ठीक है। तो जंतुओं से और पेड़ पौधों से ही मनुष्य की जो आवश्यकताएँ हैं इनकी पूर्ति होती है, इनको सहायता मिलती है, ठीक है, इनकी ज़रूरतें पूरी होती। तो इस प्रकार इसकी परिभाषा लिखेंगे। हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, गारंटी शुदा आने की पूरी उम्मीद है। टिहरी बांध लगातार परीक्षा में रिपीट हो रहा है, तो मैंने सोचा ये प्रश्न आप तो बताना जरूर चाहिए, ठीक है। तो टिहरी बांध परियोजना बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है भैया, ठीक है। टिहरी बांध परियोजना विश्व की एक महत्वपूर्ण नदी घाटी परियोजना में से एक है। इन योजनाओं से निश्चित रूप से बहु उद्देश्यों की पूर्ति होती है, यानी कि बहुत सारी चीज़ों उद्देश्य जो होते हैं उसकी पूर्ति होती है टिहरी बांध योजना पे, ठीक है। किंतु साथ ही इनके द्वारा अनेक जो पर्यावरणीय समस्याएं, यानी कि पर्यावरण की जो बहुत सारी समस्याएं हैं, ठीक है, वो उत्पन्न होती है। टिहरी बांध परियोजना का भौगोलिक विवरण निम्न प्रकार है, जैसे कि स्थिति है, ठीक है। टिहरी बांध परियोजना का उत्तरा उत्तरांचल के टिहरी जनपद, ठीक है, गढ़वाल हिमालय में बन रही है, ठीक है। इसी तरह आप इसके बारे में पढ़ लेंगे, महत्वपूर्ण कुल मिला के एक प्रश्न है। और दूसरी बात यहाँ पर है कि टिहरी बांध परियोजना का महत्व, ये भी पॉइंट है यहाँ पर आपको ध्यान देने वाला है। तो कुल मिला के टिहरी बांध से जुड़ा क्वेश्चन फंस सकता है, तो तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि मृदा अपरदन को रोकने के उपाय बताइए। मृदा अपरदन का मतलब ये हो गया मृदा जो बहती रहती है, ठीक है, जो मिट्टी बह जाती है, उसके बारे में क्वेश्चन है। तो उत्तर लिखना कि मृदा अपरदन को मुख्यतः प्रभावी वनस्पति आवरण को बनाए रखकर समोच्च रेखीय जुताई, ठीक है, सस्यावर्तन या फसलें की हेर फेर खेतों में वैदिकाकरण कंपोस्टिंग आवरण फसलों को उगाकर वृक्षों एवं बा ठीक है, बाढ़ से वायु अवरोध उत्पन्न करके और नालिका अपरदन के निवारण के लिए पाइप अपवाह को प्रयोग में लाकर, ठीक है, और नालिकाओं पर बांध बनाकर या उनमें झाड़ जंगलों जंगलों को उगाकर रक्षार्थ कृषि नदी तटों पर बंध लगाकर पशु चरण को नियंत्रित करके तथा अस्थायी कृषि को नियंत्रण द्वारा रोका जा सकता है। मृदा अपरदन मतलब कि मृदा अपरदन यही हो गया कि आप सभी मान लीजिए कि कोई मान लीजिए कि आपके खेत में ये मान लीजिए आपका नहर है, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल बिल्कुल समझा रही है, ये नहर है, ये नहर जा रही है, पानी पानी इसमें जा रहा है, और इसी के बेल आपका खेत है, ठीक है, और इसमें पानी जा रहा है, ठीक है। तो क्या होता है ना कि कभी-कभी इसमें से क्या होता है, जब पानी बहाव होता है तो उसमें मिट्टी कटने लगती है, ठीक है, बस वही समझ लीजिए, वही है मृदा अपरदन। और इसकी कुछ रोकने के उपाय हैं जो कि आप लोगों के समस्त प्रस्तुत हैं, जो कि आप पढ़ लेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर वैद्यकीकरण, वनस्पति का आवरण, समोच्च रेखीय जुताई, ठीक है, ये कुछ प्रमुख इसके रोकने के उपाय हैं। आवरण फसलें, अवथान, ठीक है, अवथांतरिक अवथांतरिक कृषि का प्रतिबंध, बहुत सारी चीज़ें आप लोग पढ़ लेंगे, काफ़ी हेल्प क्वेश्चन है, आप अपने अनुसार तैयार कर सकते हैं। कुल मिला के क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, बस आप उत्तर ये पढ़िए या फिर अपने अनुसार इंटरनेट गूगल पे कहीं पर सर्च करके पढ़ें, ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। मृदा अपरदन के कारण ये भी कई बार परीक्षा में पूछा जा जा चुका है। मृदा अपरदन के कारण, ठीक है, ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। और मृदा अपरदन रोकने के उपाय, ये भी टॉप लेवल क्वेश्चन, इसमें से एक क्वेश्चन फंस जाएगा, ठीक है। हरित ग्रह, ये भी कई बार परीक्षा में रिपीटेड क्वेश्चन है, इस बार की गारंटी नहीं, लेकिन कई बार रिपीटेड है क्वेश्चन ये, ठीक है, और लगातार आता भी रहता है परीक्षा में, ठीक है। तो ग्रीन हाउस का आशय यानी कि ग्रीन हाउस मतलब हरित ग्रह प्रभाव। हरित गृह शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में ग्रीन हाउस मानव द्वारा निर्मित एक ऐसा पौधा घर होता है, यानी कि ऐसा पौधा घर होता है जो ऐसे कांच या पारदर्शी प्लास्टिक में निर्मित होता है जिसमें सूर्य की किरणें प्रवेश तो कर जाती हैं, लेकिन इस पौधे पौधा घर की, ठीक है, परावर्तन रोधी दीवारों दीवारों के कारण सूर्य की किरणें वापस नहीं लौटा पाती। यानी कि इसमें सूर्य की जो किरणें हैं पड़ती हैं तो वो तो ले लेता है, लेकिन जो घर की दीवारें रहते हैं, जो अंदर रहता है, कोई पेड़ है, प्लांट है, ठीक है, तो ये पेड़ है मान लीजिए कि सूर्य प्रकाश आ रहा तो वो ले लेता है, ठीक है, लेकिन जब ये अपना जो यहाँ पे छोड़ता है, ठीक है, किरणें वापस लौटती हैं तो ये लौट नहीं पाती, क्योंकि वो आ, मतलब बंधा रहता है एक तरीके से, चारों ओर से घिरा रहता है दीवारों से और प्लांट के अंदर पूरा, ठीक है। इसी के परिणामस्वरूप पौधा घर या हरित घर का तापमान ब्रह ठीक है, बाह्य वातावरण के तापमान से अधिक हो जाता है। ठंडे प्रदेशों में स्थित हरित घरों घरों में अधिक तापमान पर उगाई जाने वाली फसलों और सब्जियों का सफलतापूर्वक उत्पादन किया जाता है। वर्तमान में कुछ ऐसी स्थिति हमारी पृथ्वी की हो रही है, इसी कारण पृथ्वी की गर्म होती जा रही प्रवृत्ति को ग्रीन हाउस प्रभाव या हरित गृह प्रभाव सिद्धांत से प्रभावित किया जा सकता है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन तैयार कर लेंगे, पूरी परिभाषा यहाँ प्रस्तुत है, आप अपने अनुसार बेशक तैयार करें जो कि आपको समझ में आए, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कुल मिला के, ओके। पारिस्थितिकी तंत्र के कुछ घटक हैं जिनको आपको तैयार कर लेना है, जैसे कि नंबर एक पे है अकार्बनिक, कार्बनिक, भौतिक घटक, ठीक है, अकार्बनिक घटक, कार्बनिक, भौतिक घटक, उत्पादन, उपभोक्ता। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, इसलिए बोल रहा हूँ तैयार कर लेंगे, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ज़्यादा एक्सप्लेन करने का समय नहीं, बस बहुत आपको हम अच्छे समझा चुके हैं। कई बार वीडियो हमने एक महासंग्राम वीडियो और भी अपलोड कर दी है, ठीक है, लेकिन उसमें क्वेश्चन कुछ और थे, इसमें कुछ क्वेश्चन और हैं, लेकिन सिमिलैरिटी कुछ क्वेश्चनों को मिलेगी। लेकिन अगर आप ये वीडियो और हमारी एक और महासंग्राम वीडियो जो एक हफ्ते पहले है इसको देख लेंगे तो माइक लाल कोई पैदा नहीं जो आपको परीक्षा में फेल सके, क्योंकि यही प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, यहाँ पे कोई बाहर का प्रश्न नहीं आएगा, ठीक है। दो वीडियो देख लीजिए बस, और दोनों की पीडीएफ भी हम आपको उपलब्ध करा देंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं।
भूमंडलीय ताप, ठीक है, तापन और जलवायु परिवर्तन। भूमंडलीय तापन की तो गारंटी नहीं, लेकिन जलवायु परिवर्तन किसे कहते हैं, जलवायु परिवर्तन पर टिप्पणी लिखिए। ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा में फंस जाएगा गारंटी के साथ, निश्चित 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 निश्चित। जलवायु परिवर्तन से जुड़ा जितना भी आप हो सके जितना पढ़ लेंगे, क्योंकि यही प्रश्न पत्र के आपका नाम है, ठीक है। तो जलवायु परिवर्तन से जुड़े करीब करीब आठ से दस नंबर का प्रश्न पूछा ही पूछा जाएगा गारंटी के साथ, तो जरूर तैयार कर लीजिएगा, अभी बोल रहा हूँ, ठीक है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ओजोन परत से जुड़ा जुड़ा क्वेश्चन आएगा भैया, ओजोन परत के क्षय के क्या कारण हैं, ठीक है। ओजोन परत से जुड़ा एक क्वेश्चन फंसेगा, वो चाहे अति में आए, चाहे लघु में आए, चाहे दीर्घ में आएगा, ये आपको तैयार कर लेना ओजोन परत के बारे में, किसे कहते हैं, परिभाषा, कारण, विशेषताएं, जो भी आपसे हो सके ओजोन परत से संबंधित पढ़ लीजिएगा। ओके, मृदा प्रदूषण के कारण, मृदा प्रदूषण के कारण और इसके परिणाम, मृदा प्रदूषण की किस वजह से मतलब कि प्रदूषण होता है और इसके परिणाम क्या है, इनसे इम्पैक्ट क्या पड़ता है, उसके बारे में आपको लिखना। टॉप लेवल का, हाई लेवल का परीक्षा में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन जरूर तैयार करके जाएं। क्वेश्चन और उत्तर, उत्तर तो मैंने इतनी अच्छी परिभाषा, इतनी मतलब कि साफ शब्दों में, एकदम सिंपल शब्दों में आप सभी के समक्ष प्रस्तुत किए, ताकि आप बिना एक बार पढ़ ले तब भी आपको समझ में आ जाए, ठीक है। बाकी दो बार तीन बार पढ़ लेंगे तो आप, आपके दिमाग में बस ही जाएगा उत्तर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सुनामी। सुनामी आप सभी जानते हैं, ठीक है, प्राकृतिक आपदाएं हैं। सुनामी एक जापानी शब्द है जिसका अर्थ है तटीय तरंग जो सागर में भूकंप, भूस्खलन तथा ज्वालामुखी फटने से ऊर्ध्व दिशा में विक्षोभ द्वारा जनित होती है। 26 दिसंबर 2004 को घटित आपदा का कारण सुमात्रा के तट के पास समुद्र में आया भूकंप था, जहां भूपर्पटी की दो प्लेटों, भारतीय प्लेट एवं म्यांमार प्लेट के परस्पर रगड़ खाई। भारतीय प्लेट प्रायः प्रतिवर्ष उत्तर पूर्व की ओर करीब 6 सेंटीमीटर या हमारी उंगलियां के नाखून की वृद्धि की दोगुनी दर से खिसकती है। ज्यों ही भारतीय प्लेट म्यांमार प्लेट के नीचे खिसकने लगी तो दबाव निर्मित हो गया निर्मित हो गया। प्रकट रूप से दोनों प्लेटें एक ही झटके में 15 मीटर खिसक गई। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि म्यांमार प्लेट लगभग 1200 किलोमीटर हिस्सा टूट गया और इससे हिंद महासागर में जल का भारी विस्थापन हुआ, ठीक है। और अचानक गति के कारण बढ़ने के कारण एक सुनामी जैसी, मतलब जिसको आप लोग सुनते नहीं, सुनामी आ गई, ठीक है, तो वही वाली सुनामी है यहाँ यहाँ पर बात हो रही। तो ये सुनामी आप सभी को मतलब तटीय तरंग जो सागर में भूकंप, भूस्खलन अथवा ज्वालामुखी के फटने से उधर दिशा में विक्षोभ द्वारा जनित होती है, उसे ही हम सुनामी कहते हैं। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन, आप अपने अनुसार आपको जो तरीका लगे उस हिसाब से पढ़ लीजिएगा। कुल मिला के इस प्रश्न का उत्तर जरूर तैयार कर लेंगे, ठीक है। भूकंप, भूकंप, ठीक है, भूकंप किसे कहते हैं, भूकंप की परिभाषा, भूकंप की कारण बताइए, भूकंप के निवारण के उपाय बताइए, ठीक है। तो इस तरीके के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। भूकंप आपदा, ठीक है, बहुत ही टॉप लेवल का, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो जरूर तैयार करके जाएं। हम आपको पूरा भरोसा दिला रहे हैं कि प्रश्न फंसेगा ही फंसेगा भूकंप से जुड़ा, hundred percent, hundred percent, hundred percent. चक्रवात बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन, ये भी परीक्षा में कई बार रिपीट हो चुका है, ठीक है। चक्रवात आपदा प्रबंधन के माध्यम से चक्रवात रोका तो नहीं जा सकता, लेकिन चक्रवात से होने वाली जनधन की हानि को निम्न उपाय द्वारा कम किया जा सकता है। जो भी प्राकृतिक आपदाएं हैं उनको तो हम रोक नहीं सकते, चाहे वो आपका बरसात हो, चाहे बाढ़ हो, चाहे चक्रवात हो, चाहे ज्वालामुखी हो, चाहे वो आपका सुनामी हो, चाहे भूकंप हो, इन सभी प्राकृतिक आपदाओं को हम रोक तो नहीं सकते, लेकिन इनको कंट्रोल करने के लिए हम अपने कुछ उपाय, मतलब कि अपने आप को बचाने के लिए, अपने जनधन की हानि के लिए कुछ उपाय ज़रूर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हमें पता है कि भाई बारिश होने वाली, बाढ़ आने वाली, तो हम उससे पहले उस स्थान पर दूसरे स्थान चले जाएँ, तो ये आप उपाय कर सकते हैं, ठीक है। या फिर मान लीजिए आप जानते हैं कि भूकंप आने वाला, तो उस एरिया को छोड़कर आप दूसरे एरिया, सुरक्षित एरिया में चले जाएँ। तो ये आप कुछ जो उपाय हैं जो धन जन धन की आपकी हानि ना हो, ठीक है, ये कुछ आप उपाय कर सकते हैं। बाकी प्राकृतिक आपदा को टाला नहीं जा सकता, ये आप सभी को मालूम है और हमको तो मालूम ही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भूस्खलन। भूस्खलन भी टॉप लेवल का क्वेश्चन कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो ध्यान रखेंगे। भूस्खलन का अर्थ है, ठीक है, गुरुतत्व व नमी के कारण, ठीक है, शिला खंडों एवं मृदा पदार्थों के नीचे खिसकना। अपक्षय की क्रिया के कारण शैल पदार्थ असंगठित एवं ढीले हो जाते हैं। वर्षा जल में गीला होने के पश्चात वह पदार्थ ढाल से नीचे की ओर खिसकने लगता है। इस प्रकार से भूस्खलन विशिष्ट भूगर्भिक जलवायु तथा जैविक कारणों के कारण जो होते हैं इन्हीं के कारण उत्पन्न होता है तथा नगरों, परिवहन तंत्रों एवं बांधों द्वारा पुलों जैसी संरचनाओं का विनाश कर देता है, ठीक है। मतलब खिसकना एक तरीके से होता है, ठीक है। भूस्खलन में विविध शैल पदार्थ, मिट्टी, हिम शैलियाँ आदि होते हैं, ठीक है। मिट्टी भी हो सकती है, आपका पत्थर भी हो सकते हैं, वो खिसकने लगते हैं जब, ठीक है, तो उनको रोकना पॉसिबल नहीं होता, तो बांध और जो बांध लगे रहते हैं, पुल पुल होते हैं, ठीक है, वो टूट जाते हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको आप अपने अनुसार तैयार कर लेंगे। कुल मिला के महत्वपूर्ण प्रश्न है। बाढ़ भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है। बाढ़ का सामान्य अर्थ होता है किसी भूभाग का लगातार कई दिनों तक जलमग्न हो जाना, मतलब कई दिन तक जल बारिश होते रहना और जल भरा रहना, सामान्य से अधिक वर्षा या जल प्राप्त का होना बाढ़ या अतिवृष्टि कहलाता है, ठीक है। बाढ़ उस समय प्राकृतिक प्रकोप बन जाती है जब उसके कारण अपार जनधन की हानि होती है, ठीक है। तो इसके बारे में आपको अच्छे समझ में आ ही गया होगा और बाढ़ महत्वपूर्ण प्रश्न इसको तैयार करेंगे। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन योजना जिसका नाम है एन डी एम पी 2016 पर लेख लिखिए, ये भी कई बार आ चुका है, तो इसको भी आप ध्यान रख, ध्यान दे रखे रहेंगे, ठीक है, आप ध्यान में रखेंगे क्वेश्चन को। तो इसी प्रकार के आपकी परीक्षा में प्रश्न देखने को मिलेंगे। हमने दो महासंग्राम वीडियो BA 3rd semester के ऊपर बना दी हैं, Geography के ऊपर, आप दोनों देख लेंगे तो गारंटी आपको कोई भी फेल नहीं कर सकता। और इस पीडीएफ को आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगा, जो छात्र में मैसेज करेंगे। बहुत ही कम छात्र होंगे जो हमा, हम, हमारी वीडियो यहाँ तक देख रहे होंगे, लेकिन गारंटी है कि जो यहाँ तक देख रहे हैं वही टॉप करेंगे। मैं आपको दिल से दुआ करता हूँ कि आप टॉप करें जो यहाँ तक वीडियो देखें। जय हिंद।